आपको पढ़ाने जा रहे हूं, Genetics Basis of Inheritings यह चाहिए कि 11th और 12th at the culture के लिए भी बहुत important है आप इसके छोप पढ़ सकते हो जैसे ही आप देख रहे हैं कि Genetics की बात हो रही है तो Genetics होता क्या चीज है? तो Genetics जो है, वो क्या चीज है? तो Genetics is the study of principle and mechanism of heredity and variation इसको अगर हिंदे बोला जा सकता है कि अनुवानसी की अनुवानसी की का क्या अंसरगत? अनुवानसीता के क्रिया में ही एवं विपनताओं का अध्यन किया जाता है यह जो है Genetics जो है उसमें इसके भी फादर है जैसे बहुत इंपोर्टेंट ठीजे लिए एक टॉपिक जो है बहुत इंपोर्टेंट है नीट के बेस के लिए भी तो यहां पर दिया हुआ है कि फादर अफ जानेटिक्स ठीक है? फादर अफ जानेटिक्स कॉनसा साइंटिस्ट है तो यह जो टॉप जो Altिय साइंटिस्ट आए लंजा रख ऑ़। Nós92u Orange & साइंटिस ने ने इप देए उनकालल है अब आते है कि मैंने आपको जैनेटिक्स बता दिया और आपको यह ही बता दिया कि यह फादर अफ जैनेटिक्स कौन है तो गैगल जो और मेंडल, जनरली हम इनको मेंडल बोलते हैं, बट इसका, इनका फोल पर्म जो है, कई लोग जीजे ए, मेंडल मी बोलते हैं. स्क अब देखते हैं, ब्रांचेस और जैनेटिक्स. Genetics का जो ढहले, three branches होती है Three branch में, first होता है transmission genetics Second होता है molecular genetics And third होता है population genetics Transmission genetics का मितलब क्या होता है कि जो genetics materials होते है Genes होते है One generation to other generation क्या होते है Transfer होते है Transmit होते है जैसे दिया हुआ है studied transmission of gene From generation to generation जीन जो है generation to generation जो है transfer होंगे तो उसी को क्या चीज बोलता है transferegenetics ठीक है then molecular genetics molecular genetics molecular level पे जो जीन का कारी किया जाता वर्क होता है तो उसको बोला जाता है molecular genetics फिर है population density, population, sorry, population genetics population genetics जो है इसमें population के base पे gene जो होते हैं तो उसका अलग-अलग जैसे changement के base पे distribution किया गया है तो इसको मोलते है population genetics ये तो हमने बात कर लिया genetics के बारे में और branch of genetics पे हमने देख लिया अब देखते हैं हम कि यहां पर मैंने आपको बोला था कि genetics is the study of principle and mechanism of heredity and variation अब देखते हैं कि heredity and variation heredity and variation के बारे में देखते हैं तो heredity बहुत लंबा चलेगा तो मैं पहले आपको variation डिल कर देती हूँ variation क्या होता है तो variation जो है चेंग्मेंट होना जैसे कोई भी चीज है उसमें चेंग्मेंट आजाना जैसे अगर आप गर्म जगे से जाते हो धंडे जगे पे तो आपके Hier in skin में क्या हो जाता है चेंग्मेंंट आजाता है तो वैसे ही यहाँ पर variation की बार इल्छी है rus사ी बाद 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 किस करना से होसकता है फार हॉतक्त है Simymetious भी यहिमेंटटा की बाद होरी है इसके दिया हुआ है variation का आप इसका definition भी लेख सकते हो पूरा आपको पूरा study material भी दे रही हो या आप इसको देख सकते हो और आप notes भी तयार कर सकते हो जैसे दिया हुआ है variation का difference found in morphological, physiological, psychological and behavior that of individual belonging to same species, race and family. Family इसका मतलब यह होता है variation मतलब एक ही family या फिर एक ही species में behavior हो या physiological हो या फिर morphological हो जो changement आता है उसे क्या चीज़ बोलते हैं विभिन्नता बोलते हैं अब यह जो है इसका मैंने reason भी बजा दिया कि किस किस कारण से हो सकता है तो environmental factor के कारण से हो सकता है, mutation के कारण से हो सकता है फिर उसके अगर जीन में जो है पुनर स्थापन की प्रक्रिया ठीक है मतलब वो जीन जो है फिर से क्या हो रहा है इस्थापित हो रहा है तो यह जो process किस के कारण से होगा variation की कारण से होगा अब देखते हम variation की types of variation में क्या होगा कि two types होते है two types होगे variation की एक होता है आपका somatic variation somatic variation और second होता है germinal variation germinal variation somatic variation and second है आपका germinal variation somatic variation after birth ठीक है after birth जो होगा उसे somatic variation बोलते है और जो germ से ही होगा उसको क्या बोलते है germinal variation बोलते है अब somatic variation जैसे ही किसमे किसमे हो सकता है यह develop करता है कमा कहा पर develop करेगा somatic and body cell में ठीक है अब यह develop करेगा हम कहां पर somatic and body cell में जिसका कहां कहां पर इसका reason क्या हो सकता है तो सबसे पहले reason जो होता है इसका अभी मैंने बताया कि environmental factor environmental factor जो है इसका reason होगा अभी environmental factor में आपको पता है कि temperature हो गया temperature humidity humidity water यह सारे क्या होँगे somatic variation होगा जैसे मैंने आप मैं आपको एक example दे देती हूँ कि जैसे ही environmental factor के कारण से जैसे हमने अब थंडे देश पे हैं और अचानक से हम चले जाते हैं गर्म देश पे तो वहाँ पर हमको changement उस पर ढलने में time लगता है और एक changement आ जाता है विपिनता आ जाती है वारीशन हो जाता है तो इसको क्या जित बोलते हैं somatic variation बोलते हैं और जर्मीनल variation की बात करते तो जर्मीनल variation जो होता है वह जांट सेल में होता है यह develop करेंगा का अबर्ड जर्म सेल में जो है उसका example क्या क्या हो सकते तो आपको पता ही होगा जर्म सेल क्या होता हुर्म सेल होता है जर्मिनल जो होते हैं यह Rings चो होते हैं फर्द टॉ टाइप की होते हैं फर्स्ट होता है continuous variation and second होता है discontinuous variation continuous variation मतलब आपको पता चल गया continuous बोला जा रहा है तो continuous जो होता है उसको continuous variation बोलते हैं और second होता है discontinuous मतलब वो क्या होगा discontinuous में क्या होगा कि वो continue नहीं हो रहा है तो जो continuous variation जो है उसका example जो होता है जैसे height हो गया, weight हो गया यहां पर में बता रिती हो, first continuous, and second होता है, this continuous, yes, जिसमें continuous में क्या चीज़ बोली, height हो गया, weight हो गया, इसमें जो variation होता है, उसको continuous variation बोलते हैं, और जिस ब्लड ग्रूप हो गया, human blood group बता है आपको, कि फोट टाप आप ब्लड ग्रूप होते है, blood group A, blood group O, blood group A, blood group B, ठीक है, तो यह जो है, discontinuous variation की क्या होते हैं, example होते हैं, और bird जो होते हैं, उसके wings जो होते हैं, वो भी क्या होते हैं, different color के होते हैं, जो किसमें आएंगे, उसमें आएंगे, में आपके discontinuous में और हाइट हो गया वेट हो गया वह आपके continuous variation में बहेंगे ओके हमने variation पढ़ लिया अब तेखते हैं हारीडिटी जो की मेंने आपको मैंने दो बताया था जिसमें फर्स्ट आपका हारीडिटी और सेकेंड आपको variation तो variation आपको clear हो गया है हम जाते हैं हारीडिटी अब बात करते हैं हारीडिटी की हारीटी का हिंदी मीनिंग होता है अधसी इच की यह जो है हारीडिटी जो है parents to office constrained जो characters होते हैं transmitted होते हैं क्या चीज़ बोते हैं हारीडिटी जैसिए definition दिया हुआ हेरीडिटी is the study of transmission of characters from parent to office अगर parents कोई character जो है, office brain में, child में, जो है, transmit होता है, transfer होता है, तो उसको क्या बहुते है, heredity बहुते है, अब heredity के पात, हमको mendal experiment देखने के लिए, हमको inheritance की जो importance term यूज होते है, उसको हम पहले देख लेते हैं, फिर आगे हम mendal experiment देखेंगे, तो first होता है gene, अब gene तो नाम जीन क्या होता है तो कोई भी और्गेनिजम में बायोलोजिकल क्यारेक्टर जो डीटर्माइन करता है बायोलोजिकल क्या करेक्टर को जो क्या करेगा डीटर्माइन करेगा उसको क्या चीत बोलते हैं जीन बोलते हैं जिसको हिंदी में बायोलोजिकल क्यारेक्टर को बोला जा जो alternative forms होते हैं, उसको क्या चीज़ बोलते हैं, aliens बोलते है, alternative को हिंदी में बोला जाता है, ekantregram, जैसे हम देख सबते हैं, यह जीन है, सबोस्थ मैंने capital T लिखा हुआ है, तो यह एक जीन है, इसी के जैसा ही एक जीन जो होगा, तो यह इसका क्या हो गया, alternative form हो गया, वैसे ही जो है, अगर हमने small T लिया, इसका small T, तो यह जो होगा, alternative form हो गया, जीन का, तो इसी को क्या चीज़ बोला जाता है, aliens बोला जाता है, तो इसी को ही क्या चीज़ बोला जाता है, gene locus बोलता है, clear, क्या चीज़ बोली मैंने gene locus के बारे में, कि chromosome में एक specific locus होगा, एक specific space होगा, जहां पर जो है, gene जो होगे, क्या होगे, present होगे, यह chromosome होगे, और यह क्या होगे, gene होगे, तो इसी को क्या चीब उना दाता है? जीन लोकस बोलते हैं फिर फोर्थ हाथा डॉमिनेंट फैक्टर डॉमिनेंट नियुज प्रभावी जो है अगर कोई भी दो जीन होते हैं जैसे यहाँ पर मैंने कापिटल ती कापिटल ती बताया ठीक है? दोनों कापिटल ती ती है तो इसको मैंने अगर सपोस दे दिया लंबा बोल दिया टॉल बोल दिया टॉल जो है वो डॉर्थ पे बॉल्य पर क्या रहेगा? क्या रहेगा? प्रभावी रहेगा तो इसी को क्या चीज़ बोलेंगे, dominant factor, जो अपने character को क्या करेगा, express करेगा, तो इसको क्या चीज़ बोलते है, dominant factor बोलते है, अब बात आती है, recessive factor की, तो recessive factor क्या होगा, जिसका character जो है, क्या हो जाएगा, suppress हो जाएगा, जो dominant के आगे, dominant अपने character को express कर रहा है, और recessive factor मतलब जो अपने character को क्या कर दे रहा है, छिपा दे रहा है, suppress कर दे रहा है, तो इसको क्या चीज़ बोलते है, recessive factor, जैसे हम एक्जामपल की तॉल पर देख सक तो आहीं कहा है? इसमॉल टीर, जो कि बॉला है तो यह जो है, टौल जो है, वो इसके character को क्या करतेगा? अप्रेज करतेगा और अपने character को क्या करेगा? एं एक स्वेश करेगा तो इसी को क्या जाय भुलते है? रेसिसिल Factor बोलते हैं, और dominant Factor बोलते हैं आप बात करते हम इसके बाद आते हैं homozygous and heterosygous के बारे में homozygous factor क्या होता है और heterosygous factor क्या होता है तो homozygous factor जो है homozygous factor आपने देखा Alice मैं इसी लिए बताई ताकि आपको जो term जो use हो रहा है इसी लिए एक के बाद एक के बाद बताते जा रहे हो ताकि आपको कोई confusion ना हो तो homozygous factor जो Alice होगे अगर कोई भी character के लिए वन character के लिए ये एक character है ठीक है एक लक्षण है उसके लिए जो jeans होगे एक character के लिए jeans जो है वो एक समान होगे ठीक है इस character आपको कोई भी character है जाए वो टॉल हो चाहिए ड्वार्फ हो लंबा हो बॉना हो तो वो एक character है जिसके लिए जो jeans होगे वो एक समान होगे इस तरीके से एक समान होगे तो उसी को क्या चीज बोला जाता है homozygous factor बोलते हैं ऐसे यह आता है आपको क्या चीज है हेट्रोजाइगस factor हेट्रोजाइगस factor क्या होता है मैंने यहाँ पर बताया कि one character के लिए एक character के लिए जो jeans होगे एक समान होगे same होगे तो उसको homozygous बोलेंगे बाट यहाँ पर different होगा यहाँ पर one character के लिए एक character के लिए जो jeans होगे मुद क्या होगे एक दूसरे से क्या होगे different होगे जैसे यहाँ पर capital T and small T आया यह क्या होगे आपका homozygous factor आया अब देखते हम next बाट आदी इतना तो समझ हैं आगे होगा कि homozygous factor क्या होता है और hydrozygous factor क्या होता है